जय गुरु जी संगत जी। जल्दी जल्दी से लाइव जुड़ जाइए। संगत जी जल्दी जल्दी लाइव जुड़ जाइए जब तक और संगत जुड़ रही है और तब तक हम मंत्र जाप शुरू कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी महाराज का, जो उन्होंने सेवा बख्शी है। लख लख शुक्राना और सारी संगत का भी शुक्राना और सबको हैप्पी लोहड़ी। आप सबको लोहड़ी की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। लोहड़ी दियाँ लख लख बधाइयाँ। और आप सब के कमेंट मुझे शो नहीं हो रहे हैं। I hope आप सबको आवाज़ मेरी क्लियर आ रही है। और अब क्योंकि कमेंट नहीं शो हो रहे हैं तो हम गुरुजी का नाम लेके ही सत्संग शुरू करेंगे। और सत्संग को आगे शेयर कीजिए, जितना ज़्यादा हो सकता है आप शेयर कीजिए, और ये भी एक सेवा है। सो अनंतम शुक्राना सबसे पहले गुरुजी का, जो उन्होंने आज के दिन, आज कितना ब्लेस्ड डे है और गुरुजी महाराज ने सेवा बख्शी है। शुक्राना गुरुजी महाराज जो आप हमें इस लायक समझते हो और आपने जो सेवा बख्शी है। आज मैं कल गुरुजी महाराज के से ऐसी मजाक में बोल रही थी कि गुरुजी लोहड़ी है, तो मैंने कहा अगर लोहड़ी है तो फिर लोहड़ी तो मांगेंगे हम आपसे, ठीक है, आगे पीछे तो नहीं मांग सकते लेकिन लोहड़ी पे ज़रूर मांगूंगी मैं आपसे। और मैंने कहा फिर तो आप मना ही नहीं करोगे क्योंकि हैप्पी लोहड़ी है, ठीक है। तो अब फिर जब सुबह हुई तो गुरुजी को विश किया, तो रात को ही विश किया, सुबह उठे तो मैंने कहा गुरुजी अब तो मांग सकते हैं आपसे। तो ऐसे मेरे माइंड में आया कि मैंने कहा गुरुजी अब तो आपसे मांग सकते हैं क्योंकि लोहड़ी है। तो अचानक से देखिए माइंड में आया कि गुरुजी ने बोला हाँ मांगो, क्या मांगना है गुरुजी, क्या मांगो कि मांगना है। तो मैं ब्लैंक हो गई, मैं बिल्कुल ऐसी ब्लैंक हो गई कि मैंने कहा क्या बोलूँ गुरुजी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
तो मैं ब्लैंक हो गई। उसके बाद फिर गुरुजी ने फिर पूछा मांगो। मैंने कहा गुरुजी क्या ही मांगूँ आपसे, आप तो सब कुछ अपने आप जानते हो, आप दे देते हो। तो मैंने कहा बस फिर आपको जो ठीक लगे आप वही देना। और गुरुजी महाराज को जो ठीक लगा और उन्होंने वही दिया। और सेवा से बढ़कर ऊपर कुछ नहीं है कि गुरुजी महाराज हमें इस लायक समझते हैं जो अपनी उन्होंने सेवा बख्शी, वो भी आज के दिन। सो गुरुजी महाराज आपका बहुत बहुत शुक्राना और हैप्पी लोहड़ी। और सारी संगत को जो भी ज्वाइन हो रही है, क्योंकि मैं कमेंट्स रीड नहीं कर पा रही हूँ तो रिप्लाई नहीं कर पाती, तो सबको हैप्पी लोहड़ी। गुरु जी के साथ आ, हर दिन सत्संग है, हर दिन एक ब्लेसिंग है, हर दिन, every day is a blessing. और गुरु जी की आ, हर चीज़ की एक टाइमिंग होती है। गुरु जी ने वो टाइम डिसाइड किया होता है कि कब क्या आ, कैसे करना है, वो गुरु जी को पता है। गुरु जी नोज़ द बेस्ट. और हम चाहे जितना मर्जी सोच लें, अच्छा ऐसे वैसे, हमारे दिमाग में जितने मर्जी ख्याल, पेशेंस होना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि गुरु जी हम हमें जो test testing phase testing phase किस लिए होता है, हम वो हमें बेहतर बनाने के लिए ही होता है। एक्चुअली हमारी बेहतरी के लिए होता है कि हम स्ट्रॉन्ग बने, हम स्ट्रॉन्ग बने। गुरु जी महाराज तो हर चीज़ कर सकते हैं, लेकिन शायद हो सकता है उस टाइम पे वो हमारे लिए अच्छा ना हो, ठीक है, या वो कुछ ना हो हमारे लिए उसमें बेहतरी, ठीक है ना। तो गुरु जी की टाइमिंग है। जैसे गुरु जी महाराज बोलते थे ना, संगत जब उनको माथा टेकने जाती थी तो गुरु जी महाराज कई बार उनको रोक लेते थे और गुस्से से बैठा देते थे कि बैठ जाओ, अभी कहीं नहीं जाना। तो बाद में पता चलता था कि वो इस उन्होंने रोका और देखिए कोई दुर्घटना होते हुए बच गई, ठीक है। तो अगर हम सेम उस चीज़ को अपनी लाइफ में अप्लाई करें कि गुरु जी महाराज हमें रोक लेते हैं कि कहीं कोई आपकी लाइफ में कुछ ऐसा ना हो जाए जो आप डाइजेस्ट ना कर पाएँ, तो गुरु जी की टाइमिंग है हर चीज़ की। सो, बहुत ही ब्यूटीफुल जर्नी हो जाती है जब जब हम आ, हमारी आंखें खुलती हैं, तब जब महाशिव साक्षात हमारे सामने आते हैं। और महाशिव जब आ जाते हैं तो फिर धीरे धीरे जो लाइफ के जो अंधेरे होते हैं ना वो ख़त्म होने शुरू हो जाते हैं, उड़ने लग जाते हैं, क्योंकि इतनी रोशनी होती है ना। और धीरे धीरे गुरुजी धीरे धीरे वो रोशनी हम तक पहुंचाते हैं। अगर एकदम से, जैसे गुरुजी कहते हैं कि एकदम से अगर मैं तुम्हें दर्शन दूंगा, अगर एकदम से तुम मुझे बोलोगे कि दर्शन दो, तो हो सकता है वो तुम झेल ही ना पाओ, हो सकता है कि वो आ, मतलब हम वो ले ही ना पाए, क्योंकि हम लोग इतने वीक होते हैं, हम लोग इतने अंधेरे में होते हैं। जब गुरुजी हमारी लाइफ जब हम you know मतलब हमें अपनाते हैं, जहाँ तक हमें याद होता है, क्योंकि रिश्ता तो जन्मों जन्मों का है, तो हम उस टाइम बहुत ज़्यादा वीक होते हैं, रेसिलेंट होते हैं। तो उस टाइम पे अगर गुरुजी महाराज हमें एकदम से दर्शन दे दें तो शायद हम उसे एक्सेप्ट ना कर पाए, झेल ना पाए। तो धीरे धीरे गुरु जी महाराज हमें उस लायक बनाते हैं। धीरे धीरे गुरु जी महाराज हमारे पास आते हैं, ठीक है? तो अपना तो लेते ही हैं वो, क्योंकि गुरु जी अपने बच्चों को देखिए, सज़ा ज़रूर देते हैं। ये शुरू से जर्नी चल रही होती है जब से हम पैदा होते हैं, ठीक है? तो माता, माँ जैसे एक बच्चे, एक होती है ना स्ट्रिक्ट मदर कि वो बच्चे के भलाई के लिए सब कुछ करती है, उसको सब कुछ दिखाना है, उसको उस लायक बनाना है, ठीक है? लेकिन जब हम उस पोजीशन पर आ जाते हैं, जब गुरु जी महाराज को लगता है कि अब ये बच्चा सुधर गया है, अब इस, अब मेरा टाइम है, तो गुरु जी महाराज तब दर्शन देते हैं हमें और तब हमें अपनाते हैं और फिर उसके बाद जो जर्नी होती है, जो कंट्रोल होता है, पहले उससे पहले हम अपनी ज़िद कर रहे होते हैं, उससे पहले हम हम सब कुछ अपनी मनमानियाँ कर रहे होते हैं, उससे पहले हम सब कुछ उल्टा सीधा सोचना, ये वो बिना सोचे सब कुछ भटक जाते हैं। जब पूरे भटक भटक के जब थक जाते हैं तो गुरु जी महाराज कहते हैं आगे अब, फिर गुरु जी महाराज डोर संभाल लेते हैं। तो ऐसे ही होता है कि जब गुरुजी के साथ ज्वाइन किया, जब गुरुजी महाराज ने संभाल लिया, तो उसके बाद फिर जर्नी गुरुजी की हो गई, फिर वो हमारी नहीं हुई। जैसे आ, वो हम हमेशा स्टोरी सुनते हैं कि ये हुआ महाभारत में और कैसे कृष्ण ने अर्जुन का वो जो सारथी बन के उनको आगे लेके गए, वो तो भगवान है कृष्ण, तो सारथी बने क्योंकि रियलाइज़ करवाना था, क्योंकि सारा सत्य दिखाना था। तो वो युद्ध भूमि में वो छोटी सी जो कन्वर्सेशन थी उसमें जो अर्जुन थे उनकी आँखें खुल गई थी। जीत हार नहीं, लेकिन आँखें खुलना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और एक बड़ा प्यारा भजन मैं हमेशा गुरुजी के सामने बोलती हूँ, अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में और हाथ तुम्हारे हाथों में। तो हार का सवाल नहीं होता, जीत ही जीत है। गुरुजी महाराज हमारे लिए वही करेंगे जो बेस्ट होगा। तो अभी कुछ दिन पहले पहले का मैं सत्संग शेयर करूँगी। जर्नी गुरुजी की है, ये ये जर्नी हमारी नहीं उनकी है। वो हमें चला रहे हैं, वही हमारे स्टोरी राइटर है, सब कुछ वही है। तो तो गुरुजी महाराज ऊपर से बैठ के देखते रहते हैं, ठीक है, कि कौन कैसा पार्ट प्ले कर रहा है। गुरुजी की रिकॉर्डिंग चल रही है और वो देख रहे हैं कि कौन कैसा अपना, कितनी शिद्दत से, कितनी खुशी खुशी अपना पार्ट प्ले कर रहा है। देखिए, आपको एक जॉब दी हुई है, ठीक है, जैसे मान लीजिए हमें कोई हमें कोई काम सौंपा गया है, ठीक है, अब वही काम हम खुश होके करते हैं और वही काम हम रो रो के करते हैं, तो फ़र्क क्या है, ठीक है। क्योंकि भगवान हर चीज़ देख रहे होते हैं कि मैंने अगर इनको ये रोल सौंपा है तो ये कितनी कितनी खुशी खुशी कैसे वो निभा रहे हैं और कितनी ऑनेस्टी के साथ निभा रहे हैं। तो ऐसे गुरुजी महाराज हैं हमारे। सो मोनिका आंटी Jai Guru Ji. पहला कमेंट दिखाई दिया है हैप्पी लोहड़ी, एंड आपको भी बहुत हैप्पी लोहड़ी और सारी संगत को, प्यारी संगत को हैप्पी लोहड़ी। तो आ, कुछ दिन पहले का सत्संग है, Anju aunty, Jai Guru ji, happy Lohri to you too. और कुछ दिन पहले का सत्संग है कि देखिए गुरुजी महाराज ने जब दर्शन करने बुलाना होता है तो मैंने गुरुजी को बोला कि गुरुजी आज मैं आपसे ये नहीं बोलूँगी। लास्ट टाइम मैंने आपसे शेयर किया था कि कैसे गुरुजी ने बड़े मंदिर बुलाया था और इस बारी डुगरी मंदिर अचानक से देखिए गुरुजी महाराज अचानक से आपको बुला लेते हैं दरबार पे, ठीक है, क्योंकि गुरुजी को पता है कि बुलाना है, चाहे ठंड है चाहे गर्मी है, चाहे भर गर्मी है जून जुलाई की, तब भी गुरुजी बुलाते थे, तब भी हम लाइन में खड़े होते थे, तो बहुत अच्छा लगता था। क्यों? क्योंकि गुरुजी की आज्ञा है। और अभी कुछ दिन पहले की बात है कि ये जब अब डुगरी मंदिर खुला था, I think आठ को, आठ तारीख को, तो उस टाइम हमें ये हो रहा था कि हम कैसे जाएंगे, तो हमने डिसाइड किया कि मैं और मेरा भाई जाएंगे और बाकी सब घर रहेंगे, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। और जब हम घर से निकलने लगे तो मैंने गुरुजी को बोला कि गुरुजी <clears throat> आज मैं आपसे ना कुछ मांगने नहीं आऊँगी। <clears throat> आप जैसे कहते हो ना कि मुझसे भी तो कोई मिलने आए, गुरुजी कहते हैं ना कि मैनू भी तो कोई मिलन आओ, तो मैंने कहा आज मैं सिर्फ हम आपसे मिलने आएंगे, आपके दर्शन करने आएंगे, हम ये नहीं मांगेंगे कि ये दो वो दो, ठीक है, कुछ नहीं, हम सिर्फ आपसे मन से भाव से। तो गुरुजी कहते ठीक है। तो गुरुजी कह रहे फिर मैं तैयारी करा, तो मैंने कहा गुरु, मुझे ऐसे लगा कि गुरुजी ने बोला मैं तैयारी करा। मैं कहा गुरुजी आपने कौन सी, मैं ना किचन में खड़ी थी, तो हमें देखिए बात कम्युनिकेशन करनी चाहिए गुरुजी से, गुरुजी जवाब देते हैं। तो मैंने कहा गुरुजी आपने क्या तैयारी करनी है? तो गुरुजी कहते क्यों मेरी संगत ने आना है तो मैं तैयारी नहीं करनी, तुसी सारे मेरे दर्शन वास्ते आंदे हो तो मैं तैयारी नहीं, सब कुछ मेरी देख रेख विच तो हो रहा उत्थे कि सब कुछ कैसे मैनेज करना है, क्या लंगर प्रसाद बनना है, कैसे सब कुछ होना है। कहते मैं कहा हाँ जी गुरु जी। तो गुरु जी तो ऐसे गुरु जी ने दिखाया कि तैयारी करनी है। मैंने कहा ठीक है जी। अच्छा अगले दिन जब जाना तो बहुत धुंध पड़ रही थी, बहुत धुंध। तो हम लोग पहुँचे, गुरु जी ने बिल्कुल आराम से पहुँचा दिया, ऐसा कुछ नहीं था, आराम से बिल्कुल पहुँचाया। सबको Jai Guru Ji, सबको Jai Guru Ji. तो हम जब पहुँचे वहाँ पे, आप यकीन मानिए इतनी ठंड थी, ऐसे लग रहा था बर्फ़ गिर रही है, स्नोफॉल ऐसे, और इतनी ठंडी हवाएं आ रही थी। तो जैसे ही हम उतरे, तो यहाँ पे ना मैं एक छोटा सा भाव पहले क्लियर करना चाहूँगी, क्योंकि ये गुरु जी की आज्ञा है, ठीक है। तो आ, एक छोटी सी बात, आ, मैं जब घर से निकली तो क्या हुआ कि आ, मेरी मम्मी ने ना मुझको जैकेट दी, ओवर जो कोट होता है, तो ऑल दो मैंने वूलन वो पहना हुआ था सूट, लेकिन मम्मी ने मुझे ना वो पकड़ा दिया जैकेट की, बेटे ये पहन के जा, पहन ले। तो मैंने उनको बोला कि मम्मा क्या कर रहे हो, मैंने ऐसे ही बोला सेम, मैंने कहा मम्मा क्या कर रहे हो आप, मैं कहा इतना मैंने गर्म सूट पहना है और आप फिर भी बोल रहे हो कि ऊपर जैकेट रख लो। तो अच्छा ठीक है, फिर मैंने ना रख लिया, कि मम्मी कहती गाड़ी में रख ले, मैंने रख लिया। और आप यकीन मानिए कि जब मैं उतरी हूँ, सबसे पहले मैंने वो ओवरकोट ही पहना, क्योंकि इतनी ठंड थी, बहुत ही ज़्यादा ठंड। तो ऑल्दो मतलब सब कुछ शॉल वॉल था, लेकिन फिर भी वहाँ से मुझे गुरुजी ने एक बात समझाई कि जब आप गुरु जी किसी भी रूप में, किसी भी रूप में, आपके माता पिता के रूप में, आपके बच्चों के रूप में, आपके फ्रेंड के, गाइड के, सत्संग के जो हम सब जो हैं, है ना, संगत के थ्रू, किसी के थ्रू भी आपको कोई मैसेज दे सकते हैं। ध्यान से, ऑलवेज बी रिसेप्टिव। रिसेप्टिव का मतलब ये होता है कि अगर कोई बात बार बार आ रही है सामने, that means उसका कोई रीज़न है, ठीक है। तो आ, क्या हुआ कि मैं आपको बता रही हूँ ना कि गुरुजी ने ये मुझे मैसेज दिया कि जब माता पिता या कोई आपका जो भी है वेल विशर, अगर आपको कोई कुछ कह रहे हैं ना तो उसको उस टाइम ध्यान से सुनिए, इग्नोर मत कीजिए, क्योंकि हो सकता है उसमें आपके लिए कोई भलाई हो, उसमें आपके लिए कोई मैसेज हो। क्योंकि कई बार हम बहुत ज़्यादा इग्नोरेंट हो जाते हैं, है ना, कि हमें तो पता है ये सब, लेकिन नहीं, हमें पता नहीं होता। तो ये चीज़ हुई। और आप फिर देखिए उसके बाद अब गुरुजी ने जो तैयारी की हुई है ब्यूटीफुल, हम पहुँचे वहाँ, टेंट वगैरह लगे हुए थे और मैं सेवादार गुरुजी महाराज को, मतलब मैं कैसे बताऊँ, उन सबको नमस्कार करती हूँ जो वो इतनी ठंड में, गर्मी में भी जब हम जाते थे तो मैं देखती थी कि कैसे सेवादार वहाँ पे खड़े हैं, गुरुजी की कृपा है, गुरुजी की आज्ञा से सब कुछ होता है। तो जब जून जुलाई की गर्मियाँ भी होती थी और धूप में सड़क पे वो खड़े होके मतलब सेवा कर रहे होते, तो इनफैक्ट वहीं पे पास ही में मैं अपने भाई से बात कर रही थी कि पास ही में राधा स्वामी जी का भी दरबार बना हुआ है, वो जो उनका बना हुआ है, वहाँ पे भी वो लोग सड़क पे खड़े होके सेवा कर रहे थे। तो गॉड इज़ वन, है ना। और मैं देख रही थी कि मैं कहा कैसे सेवादार इस टाइम पे भी सड़क पे ठंड में खड़े हैं। और जैसे हम लोग पहुँचे वहाँ पे और लाइन में लगे, बहुत लंबी लाइन नहीं थी, it was मतलब लाइक चल रही थी लाइन, मतलब स्टॉप नहीं थी। तो हम लोग जैसे ही उतरे तो हमें फटाफट उन्होंने कॉफ़ी हैंड ओवर कर दी, गरम गरम कॉफ़ी प्रसाद कि आप ये पियो, आप ये इसको पियो। बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत अच्छा लगा और शुक्राना गुरु जी का। फिर हम आगे गए लाइन में, फटाफट फटाफट भागते गए सीधा अंदर दरबार में। अब उस दिन मेरे अ, फिर थॉट आया, देखिए हमारे ना बहुत सारे थॉट्स आते हैं, तो मैं गुरुजी को कह रही हूँ गुरुजी ऐसा कुछ है क्या कि आ, मतलब कुछ स्पेशल कीजिए ना, मतलब ऐसे माइंड में आया। फिर मैंने कहा नहीं मांगना थोड़ी ना है गुरुजी, अपने आप करते हैं, ऐसे हमें नहीं मांगना चाहिए। पर मैंने कहा गुरुजी क्या कभी ऐसा हो सकता है कि जैसे आपने बड़े मंदिर में पिछली बार दर्शन दिए थे, हम लोग पंद्रह बीस मिनट वहाँ पे बैठे रहे थे, तो मैंने कहा कुछ ऐसा कीजिए ना गुरुजी कि कुछ ऐसा कभी हो सकता है, मतलब मैंने ऐसे बोला कि ऐसा कभी हो सकता है कि हमें यहाँ पे भी, और अभी मतलब मैं सोच रही, सोच के गई थी और उसके बाद मैंने सोचना बंद कर दिया इस बात को। और जब मैं वहाँ पहुँची और जब बिल्कुल जो दरबार है उसके बाहर हम खड़े थे और जब गुरु जब देखा तो वहाँ सारी संगत नीचे बैठी हुई थी।
I was shocked कि मैंने कहा ये सारे सब यहाँ बैठे हुए हैं। मैंने कहा वाओ। फिर माइंड में आया, देखिए हमारी तो कंप्लेंट वाली, मतलब माइंड में ना हमेशा पहले वो थॉट आता है कि गुरुजी हम बैठेंगे क्या। तो मैं ज़रा सा आगे गई तो मैं सेवादार अंकल से पूछने ही वाली थी कि हम यहाँ बैठ जाए, तो उन्होंने बोला आंटी पीछे, आंटी आराम से बैठ जाओ पीछे होके। तो हम बिल्कुल कोने पे जाके, मैं और मेरा भाई जाके आराम से बैठ गए और पंद्रह मिनट बीस मिनट I guess पंद्रह मिनट से ज़्यादा ही होंगे, हम लोग गुरुजी को बस निहारते रहे। और ऐसा कभी नहीं हुआ पहले, और इतनी बार गुरुजी ने बुलाया वहाँ पे, लेकिन उस दिन जो दर्शन थे वो गुरुजी को पता है, क्योंकि हम कुछ मांगने नहीं गए थे, क्योंकि हम, हमने गुरुजी के ऊपर डोर छोड़ दी थी। और जब हम गुरुजी के ऊपर डोर छोड़ देते हैं ना, जब हम अपना माइंड चलाना बंद कर देते हैं और डोर एक्चुअली में गुरुजी के ऊपर छोड़ देते हैं, तो गुरुजी बेस्ट करते हैं, बेटर नहीं बेस्ट। ये हमारा माइंड जो है ना गेम्स खेलता है, ये हमारा जो माइंड है ना, जो गुरुजी कहते हैं कि इन्हें जुत्तियाँ ना ला के आया करो, मैं तो कहती हूँ घर पे ही रख के आया करो, मतलब बिल्कुल ही घर पे। जब आप घर से, हम जब घर से निकल रहे हैं ना दरबार, दरबार के लिए, बस वहीं रख दो कि नहीं यहाँ से हमारी बुद्धि काम नहीं करती है, यहाँ पे गुरुजी की ब्लेसिंग काम करती है। तो लास्ट टाइम जो मैं एक शेयर कर रही थी ना कि आ, वो छोटी सी जो साखी थी, आ, कितनी अच्छी साखी थी वो कि आ, भगवान ने दर्शन दिए एक भक्त को और आ, उसने बड़ी तपस्या की सौ साल एक पत्थर के ऊपर बैठ के, एक माउंटेन के ऊपर, ठीक है, पहाड़ के ऊपर। तो पहाड़ के ऊपर पत्थर का वो जो पहाड़ सा बना हुआ था उसके ऊपर उसने सौ साल तपस्या की और फिर जब भगवान प्रकट प्रकट हो गए, खुश हो गए, तो वो ईगो में आ गया। वो कहता आ, मुझे मेरी तपस्या का, भगवान ने पूछा कि तुम्हें बख्शिश चाहिए या अपनी तपस्या का फल चाहिए, तो वो ईगो में आ गया कि मुझे तो अपनी तपस्या का फल चाहिए। तो फटा उसी टाइम वो जो पत, जो माउंटेन था, वो जो, जो इतना बड़ा जो पहाड़ था, वो बोल उठा, कहता तुमने सौ साल मैंने तुम्हारा बोझ सहा है, सौ साल तुम मेरे ऊपर बैठ के तुमने तपस्या की है, अब तुम्हें सौ साल मुझे अपने सिर पर लादना होगा, उसके बाद हिसाब बराबर होगा, उसके बाद बात करना। तो क्या बोले हम गुरुजी। तो वो जो भगवान वो रो पड़ा, वो इंसान वो रो पड़ा, वो कहता कि नहीं मुझे आपकी बख्शिश ही चाहिए, मुझे आपकी परमात्मा आपकी बख्शिश चाहिए, मुझे अपना वो नहीं चाहिए। तो ये शायद हम, हमारे आता होगा हम कि हम तो ये कर रहे हैं, हम तो सेवा कर रहे हैं गुरुजी, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, ये गुरुजी करवा रहे हैं, ये गुरुजी हमें चला रहे हैं, अपनी जो लाइफ है ये जो उन्होंने बख्शी है, तो ये सब कुछ गुरुजी कर रहे हैं। वो गुरुजी देख भी रहे हैं, गुरुजी हमें आगे भी जो भी उनको सब कुछ पता है।
तो ना हम सेवा कर रहे हैं, ना हम कुछ कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे। वरुण अंकल जय गुरु जी, हैप्पी लोहड़ी, आप सबको हैप्पी लोहड़ी। तो ये सब ये सब गुरु जी महाराज करते हैं। Everything is planned according to Guru ji. तो फिर वहीं से शुरू करते हैं। ममता आंटी जय गुरु जी। तो फिर वहाँ से शुरू करते हैं कि मैं हैरान हो गई और और वो अंकल ने कहा कि बैठ जाओ आप, फटाफट बैठ जाओ, और हम वहाँ आराम से बैठ गए। और संगत जी वो जो फीलिंग होती है वो आप डिस्क्राइब नहीं कर सकते वर्ड्स में कि हम आराम से आधा पौना लाइक <laughs> आधा पौना घंटे के लिए पंद्रह मिनट हम आराम से बैठे रहे वहाँ पे और गुरुजी को निहारते रहे और ऐसा लग रहा था गुरुजी हमें निहार रहे हैं और गुरुजी पूछ रहे हैं होर दस, होर दस, मतलब मैं क्या मांगती, मैं क्या मांगती गुरुजी से कि गुरुजी ने इतने अच्छे दर्शन दे दिए और हम क्या ही मांगे। तो कहने का मतलब है कि गुरुजी मन का भाव जो क्लियर भाव है, हर वक्त हम कंप्लेंट्स हर वक्त मांगते रहें, हर वक्त बस सोचते रहें गुरुजी ने ये नहीं दिया, गुरुजी ने वो नहीं दिया, क्या पता गुरुजी ने आपको लाइफ ब्लेस कर दी हो, क्या पता कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जो आप नज़रअंदाज कर रहे हो लेकिन गुरुजी ने बख्श दिया आपको, क्या पता कोई ऐसी you know हम पिछले जन्म में क्या गलती करके आए हैं, ये ये छोट ये वाली चीज़ें तो हम सोचते ही नहीं हैं, ये वाली तो चीज़ें हम कंसिडर ही नहीं करते कि क्या पता हम हमसे कितनी मिस्टेक्स हो जाती हैं, ठीक है, या हमारी लाइफ थी भी सही कि नहीं, या हम हम किस इस किस लायक थे भी सही कि नहीं, ठीक है, ये हम हम सबके साथ है, ये सिर्फ किसी के लिए नहीं है, सबके साथ है। तो Guru ji we are all blessed, thank you so much, आपका बहुत बहुत शुक्राना जो आप हमें हर पल हर पल संभालते रहते हो, हमें रियलाइज़ भी करवाते रहते हो, साथ ही साथ हमें प्रैक्टिकल करके दिखाते रहते हैं गुरुजी कि ऐसा नहीं ऐसा है, हर वक्त प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। तो गुरुजी सेवा के ऊपर, नाम सिमरन के ऊपर कुछ है ही नहीं अगर हम एक्चुअली में सोच के चले, क्योंकि देखा देखी, देखियो देखा देखी तो आपका मन भरेगा ही नहीं, ठीक है। आप सोचोगे कि इसके पास ये है तो मेरे पास इससे ऊपर होना चाहिए, फिर वो आ जाएगा, फिर और आएगा कि मेरे मेरे पास इससे भी ऊपर होना चाहिए, चाहे कुछ भी हो, सोना मोती घर बार, ठीक है। तो वो जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो तो कभी आता ही नहीं इंसान में कि हाँ जी, कि हाँ नहीं नहीं बहुत कृपा है। तो हम ये मान के फिर चल लें, सरेंडर ही कर दें कि नहीं गुरु जी आपकी बहुत कृपा है। तो ऐसे ही फिर कंटिन्यू करती हूँ मैं कि क्या हुआ कि जैसे ही वहाँ से फिर हम गुरु जी के बहुत सुंदर दर्शन, बहुत अच्छे दर्शन, वो बहुत गुरु जी महाराज ने ब्लेस किया। तो फिर जब हम वहाँ से निकले लंगर प्रसाद, अब लंगर प्रसाद देखिए गुरु जी महाराज जैसे कह रहे थे ना कि सब कुछ तैयार किया हुआ, तो वो सब कुछ गुरु जी ने तैयार किया हुआ था। तो वहाँ पे फिर हम जब थाली थी, ठीक है, पूरी आ, उसके अंदर पहले गाजर का हलवा, फिर सरसों का साग, मक्की की रोटी, आलू गोभी, सब कुछ, दाल, सब कुछ गुरुजी ने इतना अच्छा लंगर प्रसाद। अब देखिए लंगर प्रसाद की महिमा है और हमेशा हमें ये मान के चलना चाहिए कि गुरुजी महाराज का लंगर प्रसाद है वो हमें पूरा फिनिश करना है और उसमें ही हमारी, हमारे लिए बेस्ट है। देखिए हर आप लंगर प्रसाद खाते हैं, कोई भी संगत लंगर प्रसाद खाती है, पहले तो हम उसे पूरा फिनिश करें। और अब मैं आपको बताती हूँ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस। जब भी मैंने लंगर प्रसाद गुरुजी महाराज ने बख्शा है ना, हमेशा अलग फीलिंग, हमेशा अलग फीलिंग। इस बार जब मैं गई तो लंगर प्रसाद जब मैंने खाया, लंगर प्रसाद इतना सारा था कि मैं मतलब मैं ठीक नहीं महसूस कर रही थी पहले ही, लेकिन मुझसे बिल्कुल अंदर नहीं जा रहा था। तो ऐसे लगा कि आवाज़ आई कि तू इतनी इतनी गरई करके खा, इतनी इतनी गरई करके। तो मैंने सारा वो लंगर प्रसाद इतनी इतना बाइट लेके वो खत मतलब वो किया। और मैंने ना वहीं बैठे गुरुजी महाराज को बोला कि गुरुजी आज मुझे अगर कुछ हो गया ना, संभालना आप नहीं है, मैं अंदर कर लूँगी, बस मैंने कहा ये पता नहीं, बस ये आपको पता है। और ऐसे लग रहा था कि जैसे हम वो दवाई खा रहे हैं, ठीक है, और पता नहीं अंदर ये ट्रीटमेंट गुरुजी को पता है कि हम दवाई खा नहीं पा रहे हैं, जैसे ऐसे होता है ना कई बारी कि हम ले नहीं पा रहे हैं कोई चीज़ या कोई ट्रीटमेंट, ऐसे लग रहा था कि वो चल रहा है और गुरुजी महाराज ब्लेस कर रहे हैं। तो गुरुजी महाराज कह रहे हैं कि खा ले इसको, कोई बात नहीं। तो इतने में मेरा भाई फिर जल प्रसाद लेके आया। मुझे ऐसा लगा गुरुजी कह रहे हैं कि तू जल प्रसाद ले ले साथ में। मैंने तीन घुट जल प्रसाद लिया बस, और फिर वो अंदर किया और I was like ऊपर तक सब कुछ। और इतने में ना गुरुजी मेरा ध्यान हटाने के लिए वहाँ पे एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा बिल्कुल मेरे सामने आके बैठ गया, आंखों में काजल लगाया, इतना छोटा प्यारा बच्चा, आठ महीने का हार्डली। और उसकी मम्मी उसको ना साग के साथ वो जो प्रसाद था, रोटी प्रसाद, वो खिला रही थी और वो आराम से खा रहा था। गुरुजी महाराज, और वो वो खा रहा है आराम से, और मैं उसको देखने लग गई और वो मेरे को देख रहा है, उसकी आंखें ना टिक गई, उसकी आंखें जैसे टिक गई। और फिर उसके बाद हम लोग बाहर आ गए और फिर उसके बाद मुझे ध्यान भी नहीं कि क्या मुझे हो रहा था क्या नहीं हो रहा था। और जब हम लोग बाहर आ गए, गाड़ी में बैठ के पूरा रास्ता घर आ गए, nothing, it was just that कि बस ठीक है, थकावट थी तो चलो हम लोग आगे थोड़ा सा आराम किया, रात तक कुछ नहीं खाया। आप यकीन मानिए, आप गुरु जी का ना टाइमिंग होती है। और, और बताती हूँ आपको, जब मैं घर आई तो I was feeling like कि मुझे ऐसा लग रहा था कि, आ, कि मुझे थोड़ा सा ना इनो लेना चाहिए, कि ऐसा लग रहा है हैवीनेस लग रही है, कुछ लग रहा है। और ये कभी नहीं हुआ। मैंने इनो का सैशे खोला, देखिए गुरु जी को नहीं मंजूर, आ, मैंने इनो का सैशे खोला, मैंने ग्लास में डाला और वो फिस हो गया, मतलब फिज, बिल्कुल फिज फ्री था वो, कुछ नहीं। मैंने पानी डाला, कुछ हुआ ही नहीं, और मैंने उसको वहीं रख दिया। मैंने कहा ये ख़राब है मम्मा, तो मम्मी कहती है ये तो नया पैकेट है। तो मतलब कहने का क्या मतलब है कि चाहे कोई दवाई है कुछ नहीं है, गुरुजी मना कर रहे हैं, गुरुजी कह रहे हैं कि नहीं, लंगर प्रसाद खाया, डाइजेस्ट हो गया, कुछ नहीं हुआ, आराम करो बस।
तो हर किसी के लिए अलग दवाई है, हर किसी के लिए गुरुजी का ट्रीटमेंट अलग है, हर किसी के लिए अलग ब्लेसिंग है। अच्छा, वहाँ से निकलने से पहले एक और छोटा सा सत्संग, बड़ा प्यारा सत्संग आपके साथ शेयर करती हूँ कि दिसंबर में हम लोग अभी लास्ट दिसंबर 2022 में गुरुजी ने बड़े मंदिर बुलाया था, ठीक है। तो अब जब वहाँ गए तो वहाँ पे गए तो वहाँ पे जब हम, क्योंकि हम हम पंजाब में हैं और वो दिल्ली है, ठीक है, श्याम अंकल जय गुरु जी। तो जब हम वहाँ गुरु जी ने बुलाया तो वहाँ पे वहाँ पे भी गुरु जी ने सेम ऐसी ही ब्लेसिंग दी थी संगत जी, सेम ऐसी ही ब्लेसिंग, ठीक है, कि वहाँ पे भी पंद्रह मिनट गुरु जी ने आराम से दरबार पे, मैं कभी मैं मैं जितना शुक्राना करूँ उतना कम है। मैं तो उस दिन तो मैं गुरुजी को कंप्लेन कर रही थी, उस दिन मैं गुरुजी को कह रही थी कि गुरुजी कि क्या वीआईपी ही सिर्फ बैठ सकते हैं यहाँ पे, और गुरुजी ने मुझे आंसर दे दिया कि क्यों वीआईपी क्यों, तू बैठना। <laughs> और अभी दो दिन दो दिन पहले गुरुजी मुझे सत्संग सुना रहे थे। एक अंकल हैं, सत्संग उनका ग्रुप है, चैनल है यूट्यूब पे, तो वो अंकल सत्संग शेयर कर रहे थे, तो वो अंकल सेम बोल रहे थे गुरुजी, पता नहीं गुरुजी ने मुझे ये सुनाना था सत्संग दो दिन पहले, दिसंबर की बात है, जब हमने जाना था दिल्ली, जब गुरुजी ने बुलाना था, तो वो अंकल गुरुजी को यही सेम बात कह रहे थे कि अभी वीआईपी आते हैं या ऐसा कुछ, तो पूजा आंटी जय गुरुजी। तो उस अंकल ने ऐसे बोला कि वीआईपी आ, गुरुजी ने आगे से उनको बोला तू तो मेरा वीवीआईपी पुत्र है, आजा बह जा, ऐसे कुछ बोला था, मतलब अंकल शेयर कर रहे थे। तो मैंने ये सत्संग सुना। तो जब मैं वहाँ गई ना बड़े मंदिर, जब गुरुजी ने बुलाया तो बड़े मंदिर बुलाया, तो क्या हुआ जी कि वहाँ से जब हम मतलब जब हम वहाँ लाइन में लगे हुए थे ना, मेरे मन में ऐसे भाव आ गया कि गुरुजी यहाँ पे सिर्फ वीआईपी बैठते हैं क्या अंदर, और हम नहीं आ सकते क्या, क्योंकि हम लोग यहाँ से गए वहाँ से बाहर आ गए। तो मैंने कहा गुरुजी हम इतनी दूर से आप, आपके लिए आए हैं, तो पर फिर मैंने ना फटाफट अपने आप को गुस्सा किया कि मैंने कहा मुझे ऐसे नहीं बोलना चाहिए, मैं कहा जैसे गुरुजी की आज्ञा हो। तो मुझे अचानक से वो सत्संग की लाइन आई कि क्यों तू तो मेरा वीवीआईपी पुत्र है, क्योंकि मतलब ना उसी टाइम गुरुजी ने जवाब दिया। और देखिए उसी टाइम लाइन, वो अंकल है ना जो सेवादार अंकल थे, उन्होंने बोला अब लाइन में खड़े हो जाओ। मैंने कहा अब कौन सी लाइन है, आ, मैंने कहा अब कौन सी लाइन है, ठीक है, रुचिका आंटी जय गुरु जी। तो अब खड़े हो गए, फिर पता चला कि जी आ, अब लाइन है, अब आ, मतलब अंदर दरबार में बैठना है। तो पहले उन्होंने थोड़ी देर बाहर बिठाया और फिर दरबार के अंदर, बड़े मंदिर में दरबार के अंदर पंद्रह बीस मिनट आराम से बैठो। पापा मम्मी गए मेरे साथ, मम्मी पापा, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, मतलब ये गुरु जी की ब्लेसिंग है, हम नहीं इमेजिन कर सकते। और गुरु जी महाराज ने आराम से पंद्रह बीस मिनट बिठाया और बस फिर हम तो गुम, अब गुरुजी बोल रहे हैं आप कर ले जितने मर्जी दर्शन तूने करने हैं, बैठ जा। जैसे गुरुजी का टाइम मुझे याद आ रहा था कि गुरुजी सामने ऐसे बैठते होंगे, ऐसे संगत को अपने पास बुलाते होंगे, ऐसे गुरुजी महाराज ब्लेस करते होंगे। तो मैं वो सारा विजन मेरी आंखों के सामने घूमने लग गया। तो मैं अपने आप को बहुत ब्लेस्ड मान रही थी कि गुरुजी मतलब इतना ब्लेस्ड कि मतलब आपने अंदर बैठने का मुझे मौका दिया, आपका बहुत शुक्राना। मेरे मम्मी पापा भी आराम से बैठे हुए, उन्होंने भी नहीं सोचा था, मेरे भाई भी सब चुपचाप, गुरु जी की इतनी ब्लेसिंग, वहाँ पे सब बैठे हुए आराम से शांत। अब आप बैठते हो नेचुरली आपके आंसू, क्योंकि हम सोच भी नहीं सकते कि गुरु जी, फिर आप सॉरी बोलते हो कि गुरु जी सॉरी माफ़ कर देना, हमारे मन में ऐसे भाव आए। शुक्राना मेरे गुरु जी का, इतना शुक्राना जितना हम करें उतना कम है। और फिर उसके बाद गुरु जी ने बोला मत्था टेक लिया, पिछली बार तू आई थी बोल रही थी ना कि गुरु जी आपने मत्था, मतलब क्योंकि पिछली बार ना मैंने मत्था टेक लिया था जब लास्ट से लास्ट ईयर गई थी, तो ना मैंने मत्था टेका तो अंकल वहाँ पे सेवादार अंकल गुस्सा करने लग गए थे। तो इस बार मैं पूछने लग गई गुरुजी से जब दिल्ली गई ना, मैंने कहा गुरुजी मत्था, तो कहते हुन टेक ले, हुन मैं कह रहा टेक ले जितना मत्था, सारे टेक रहे थे, तो मैंने भी टेका। फिर हम लोग आराम से आ गए। फिर फिर लंगर प्रसाद गुरुजी ने सब कुछ इतना अच्छा, कढ़ी प्रसाद, हलवा प्रसाद, चाय प्रसाद, सब कुछ रेडी, ईच एंड एवरीथिंग। और उसके बाद फिर जब हम आ, ममता आंटी Jai Guru Ji, फिर जब हम वहाँ से निकले बाहर तो हमें ना जो हमारी हाउस मेड है उसके लिए हमें स्वरूप चाहिए था। वो बहुत, वो भी मानती है गुरु जी को, और वो, और वो ना कब से बोल रही थी कि दीदी आप ना गुरु जी का स्वरूप कहीं से मिल जाए तो। तो मैंने उसको बोला कि, मैंने कहा कि ये ना गुरु जी की आज्ञा से है, जब गुरु जी की आज्ञा होगी तब आ जाएगा। तो फिर जब हम वहाँ गए तो हमने वहाँ पे ना पता नहीं वहाँ पे कोई आंटी आई और एकदम से उन्होंने बोला कि आपको गुरु जी का स्वरूप चाहिए, आपको गुरु जी का स्वरूप चाहिए, वहाँ मिल रहा है। <laughs> तो उन्होंने बोला वहाँ वहाँ मिल रहा है। हमने कुछ नहीं पूछा, किसी को कुछ नहीं बोला, ये गुरु जी का रूप है। तो उन्होंने बोला आपको गुरु जी का स्वरूप चाहिए, आपको गुरु जी का स्वरूप चाहिए तो वहाँ मिल रहा है। अच्छा, हम लोग वहाँ गए तो लेकिन उनके पास वो नहीं था, आ, क्या कहते हैं, चरण स्वरूप थे और वो वाले स्वरूप नहीं थे। तो हम लोग आ गए, वहाँ से नहीं मिला। अब उसके बाद क्या हुआ, अब जब डुगरी गुरुजी ने बुलाया, जब यहाँ पे गुरुजी ने डुगरी बुलाया तो क्या हुआ, डुगरी मंदिर में वहाँ पे एक छोटी सी लाइन लगी हुई थी। तो अचानक से मुझे याद आया कि आ, मतलब वो मांग रही है आ, आ, प्रेम और उसको चाहिए स्वरूप, वो मुझे बोल रही थी। तो मैंने कहा कि मैं लाइन में लग जाती हूँ और उसके लिए स्वरूप लूँगी। तो उसी टाइम उन्होंने बोला हाँ जी आंटी आ जाओ, आपको स्वरूप चाहिए, आप लोगों ने लंगर प्रसाद कर लिया, आप लाइन में लग जाओ। तो मैं लग गई और वहाँ पे उन्होंने इतना अच्छा पीले चोले वाला स्वरूप गुरु जी का, बहुत सुंदर स्वरूप, आ, वो गुरुजी, और गुरुजी फिर हमारे साथ ही वापस आए।
गुरुजी महाराज साथ ही हमारे साथ गाड़ी में बैठ के आए हैं और फिर उसके घर वो इतना अच्छा फिर गुरुजी महाराज को अपने घर लेके गई है, गुरुजी महाराज को गाड़ी में बिठा के और गुरुजी महाराज को अपने घर उसने विराजमान कराया है। तो गुरुजी महाराज तो बिल्कुल फ़र्क करते ही नहीं संगत में, ये तो हम लोग सोचते हैं, लेकिन गुरुजी महाराज नहीं फ़र्क करते कोई भी संगत में, कोई भी संगत उनके लिए सब संगत इक्वल है। ये मन के भाव की बात है, ये मन के मन की बात है आपके, वो पढ़ लेते हैं, भाव पढ़ लेते हैं। आप क्या सोच रहे हैं, आपके मन में क्या चल रहा है, किसी के लिए क्या चल रहा है, सब कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। गुरुजी तो सामने बैठ के बता देते हैं। ऐसे ही होता था ना जब गुरुजी झोले में थे, सामने बैठा होता था कोई भी तो गुरुजी जज कर लेते थे कि सामने क्या चल रहा है। तो पूजा पूजा भाटिया आंटी जय गुरुजी और सबको जय गुरुजी, नीता आंटी जय गुरुजी, सपना शर्मा आंटी जय गुरुजी। तो गुरुजी महाराज से कुछ छुपा नहीं है। अब अगर कुछ छुपा नहीं है, अगर वो साक्षात शिव है, अगर क्या मतलब कि वो है, तो फिर फिर हमारा उनके ऊपर शक करना या ये सोचना कि गुरुजी पता नहीं कर भी रहे हैं कुछ कि नहीं, या वो हम वो हमारी ना सोच से पहले कर चुके होते हैं। हमें सिर्फ हमें सिर्फ वो इसलिए टेस्टिंग करते हैं ताकि हम टिके रहें, हमारे अंदर पेशेंस पैदा हो, ठीक है ना। मान लीजिए अगर आप एक बच्चा है, आप उसको बार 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 जो चीज़ देते रहो देते रहो, गंदी अच्छी जो भी, तो वो तो यूज टू हो जाएगा, है ना, कुछ भी है। लेकिन गुरुजी महाराज बिल्कुल एज अ टीचर, जैसे कहेंगे एज अ मदर, बिल्कुल वो अपनी संगत का बहुत ख्याल रखते हैं और वो हमें टाइम टू टाइम समझाते हैं कि हमारे लिए क्या ज़रूरी है, क्या नहीं ज़रूरी है। तो हमें सिर्फ क्या करना चाहिए, शुक्राना करना चाहिए, हर पल शुक्राना ही करना चाहिए। तो जैसे मैं स्टार्टिंग में बता रही थी संगत, जो लोग जो लोग बाद में जुड़े हैं, देखिए कि मन के भाव है, आज लोहड़ी का दिन है तो हम सब मिलके गुरुजी से आज लोहड़ी तो मांगते हैं, सब मांगते हैं ना गुरुजी महाराज से हम लोहड़ी मांगेंगे, हम यही कहेंगे गुरुजी महाराज आपकी ब्लेसिंग्स और आपकी बख्शिश, आपकी बख्शीश, हमें तो बस यही चाहिए। और दूसरा ये कि आप हमें सेवा बख्शें, ठीक है, और जैसे आपको ठीक लगता है, और हम खुश रहें, हम ये नहीं उदास होकर कि ऐसा है वैसा है, ठीक है, मतलब ये सब कुछ तो चलता ही रहता है, मतलब पूरी लाइफ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, ठीक है ना, कि ये हो गया। जो संत महात्मा भी आते हैं जो इस धरती पे, गुरु जी महाराज साक्षात खुद शिव हैं, जब ह्यूमन चोले में आते हैं तो कितनी तकलीफ़ें उठाते हैं, कितना कुछ वो हमारे लिए सहन करते हैं, कितना कुछ।
है ना। लास्ट सत्संग में भी हमने शेयर किया था कि ह्यूमन चोले में आए तो उन्होंने कितना कुछ सहा है। तो गुरुजी हमें स्ट्रॉन्ग बनाते हैं हर एक इंसान को, और हर इंसान की स्टोरी अलग है, हर इंसान की गुरुजी का जो ब्लेस करने का तरीका है वो अलग है। तो हम किसी को नहीं देखें, हम सिर्फ अपने गुरुजी को देखें, हम सिर्फ अपने गुरुजी से एक्सपेक्ट करें, हम सिर्फ अपने गुरुजी को प्यार करें, हम सिर्फ दर दर नहीं, हम सिर्फ एक ही दर पे अपने आप को सरेंडर करें, विश्वास करें, भरोसा करें। हद, विश्वास की जो हद होती है, जो बिल्कुल वो, वो अपने गुरुजी महाराज को हम समर्पित करें कि गुरुजी हमें, हमें सब पता है कि कुछ भी हो जाए आप हमारे साथ हो। सो अनंतम शुक्राना गुरुजी महाराज का, हर पल शुक्राना। और कितना ब्लेस्ड है आज जो गुरुजी महाराज ने आज सेवा बख्शी है, लोहड़ी का दिन। तो मैं बोल रही थी ना आपको कि मैं गुरुजी से मैं कह रही थी कि गुरुजी लोहड़ी तो मांगनी है आपसे। तो फिर जब मैं सामने खड़ी हुई तो गुरुजी कहते मंगो कि मंगना है, तो फिर मैं चुप हो गई। फिर बिल्कुल मुझे कुछ समझ ही ना आए कि अब क्या मांगूँ आपसे, क्योंकि आप तो बिना मांगे सब कुछ दे देते हो और आपको तो बेस्ट ही पता है। तो ये अच्छा नहीं है कि मैं आपसे मांगूंगी वो गलत ही होगा। <laughs> तो हमारे मन में ये भाव आ जाता है कि नहीं ये अच्छा नहीं है कि मैं मांगूंगी ना तो बिल्कुल घाटा ही होगा, आप जो करोगे वो अच्छा ही होगा, बहुत ही अच्छा होगा, अच्छा नहीं बेस्ट होगा। तो ये गुरुजी महाराज के ऊपर हमें, तो फिर मैंने यही सोचा कि आप गुरुजी, और फिर गुरुजी महाराज ने सेवा बख्शी। तो शुक्राना गुरुजी का और सारी संगत का जिन्होंने ज्वाइन किया है, और आप सबको हैप्पी लोहड़ी, बहुत बहुत खुशियों वाली। और आज हमें सिर्फ जब भी हम लोहड़ी जगाते हैं, लोहड़ी मनाते हैं रात को ऑब्वियसली, तो तब हमारे मन में सिर्फ ये भी एक ही भाव आना चाहिए कि आज हम बिल्कुल अपने जो अपने अंदर जो हमारे अंदर जो भी नेगेटिविटी है, या जो भी हमारे अंदर जेलसी है, जो भी हमारे अंदर अहंकार है, जो भी ऐसा कुछ भी है, कुछ भी, ठीक है, अगर इतना भी है, तिल मात्र भी है, तिल मात्र भी है, तो वो भी हम आज उसमें समर्पित कर देंगे और बिल्कुल अपने गुरु जी की प्यारी संगत बन के हम उनको अपने आप को सौंपेंगे उनके चरणों में। तो शुक्राना गुरु जी का, लख लख शुक्राना सारी संगत का जिन्होंने ज्वाइन किया। और गुरु जी अब आज्ञा है आपसे, और जब गुरु जी महाराज नेक्स्ट टाइम सेवा बख्शेंगे तो हम हाजिर हो जाएंगे। तो आज्ञा है गुरु जी। और सारी संगत से संगत से भी मैं आज्ञा लेती हूँ। सबको जय गुरु जी, पूजा आंटी और शीतल आंटी, विनय कुमार अंकल जय गुरु जी, और सारी प्यारी संगत को जय गुरु जी। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग ज्वाइन करते हैं, और आगे शेयर भी कीजिए, क्योंकि अगेन मैं वही बोल रही हूँ कि हमें नहीं पता कि जब कानों में वो वचन पढ़ते हैं ना, तो ये जो सत्संग होता है ना वो गुरुजी खुद बुलवाते हैं, ठीक है। तो जब वो बुलवा रहे होते हैं तो हमें नहीं पता कि कौन से वचन किसके कानों में पढ़ने हैं और किसका गुरुजी ने कल्याण करना है, तो हम तो बीच में से हट ही जाए ना। तो गुरुजी की ब्लेसिंग पहुँचने दें कि जहाँ पहुँचनी है। तो हम ये नहीं सोचें कि नहीं नहीं गुरुजी की ब्लेसिंग है तो सिर्फ हमारे लिए ही है और किसी के लिए नहीं है, नहीं नहीं नहीं, अगर ब्लेसिंग है दोनों तरफ होती है, सब जगह गुरु जी की ब्लेसिंग्स होती हैं। तो शुक्राना गुरु जी और बहुत बहुत शुक्राना, लव you गुरु जी, आपका बहुत शुक्राना और सारी संगत का भी शुक्राना। Jai Guru Ji, शुक्राना गुरु जी।